जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे वोरविक साइरे और वोरसेस्टर साइरे की टीम के बीच में, जो यहाँ पे टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच नंबर 106 खेला जाएगा। डिटेल में कवर करेंगे। सबसे पहले आपको बता दूं, कल का जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच था, सारे के सारे कॉन्टेस्ट मैंने एक वन साइडेड विन करे थे। किसी भी कॉन्टेस्ट में मैं नहीं आ रहा भाई, जाके जो स्क्रीनशॉट है ना विनिंग के, वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेंगे, आप लोग जाके देख भी सकते हो। जो चीज़ें मैंने आपको वीडियो में बताई थी कि भाई कौन से प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में as a captain vice captain try करोगे और कौन से प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में एज ए रिस्की प्लेयर लेके चलोगे, वो भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करके गया था, जहां पे हमने मोंटगोमरी को एज ए डिफरेंशियल ट्राई किया। काफी अच्छी पारी खेली, चालीस उनतालीस रन की, और एक तरफा में सारे कॉन्टेस्ट विन करवा दिए। तो उसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में भी मिलेगी, तो कंप्लीट वीडियो देखना अगर आप लोग इस मैच में एक बढ़िया विनिंग करना चाहते हो। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो फटाफट एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि यार आपका एक लाइक काफी ज्यादा मोटिवेट करता है, ठीक है। और चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी टी ट्वेंटी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी है। मैच की बात करें, फिर से बता दूं, डब्ल्यू आर वर्सेस डब्ल्यू एस के बीच में मैच खेला जाएगा। वेन्यू रहेगा दोस्तों एजबेस्टन, बर्मिंघम के वेन्यू पे यह मैच खेला जाएगा। अच्छी विनिंग करनी है दोस्तों, कंप्लीट वीडियो देखना। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो, बहुत कुछ मिस करोगे, तो सबसे पहले आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना है। ये हमारा Telegram Channel है भाई, इसका जो लिंक रहेगा वो आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा। फटाफट जाके टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लेना। तो उसके बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे फाइनल टीम में, अगर लास्ट मोमेंट पे मैं कोई भी चेंज करूंगा, आपको टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स मिल जाएगी। तो ज्वाइन करके रखना भाई, comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट होगी भाई, ध्यान से देखना जो जो चीज बताऊंगा। वेन्यू एक बार फिर से बता दूं, एजबेस्टन बर्मिंघम के वेन्यू पे मैच है। इस वेन्यू पे 89 टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मुकाबले खेले जा चुके, 49 विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, 39 विन करे सेकंड बैटिंग ने। थोड़ा सा एडवांटेज आपको फर्स्ट बैटिंग के फेवर में जरूर दिखेगा, लेकिन आगे मैं आपको रिसेंट मैचेस दिखाऊंगा कितना स्कोर बना, उससे भी आप लोग थोड़ा सा आइडिया लगा पाओगे। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक सौ बासठ के आसपास है, जो कि टी ट्वेंटी के हिसाब से अगर बात करी जाएगी तो एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ का जो स्कोर है मेरे हिसाब से एवरेज स्कोर है। इतना स्कोर तो बनना चाहिए अगर एक बढ़िया मैच आपको देखने को चाहिए, ठीक है। इससे ऊपर स्कोर बने तो बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन कम से कम एक सौ साठ का स्कोर तो इस वेन्यू पर जरूर बनना चाहिए। स्कोरिंग पैटर्न में देखोगे यहाँ से आपको थोड़ा सा और चीज़ें क्लियर होगी। एक सौ पचास से कम इस वेन्यू पे छब्बीस बार स्कोर बना, एक सौ नब्बे प्लस का स्कोर बीस बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में तेरह बार, दोनों को ऐड करूंगा तो तैंतीस मैच आपको ऐसे मिलेंगे नवासी मैचेस में से जहां पे एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर बना। मतलब कहीं ना कहीं चीजें बल्लेबाजों के फेवर में भी जा सकती है, लेकिन उसके लिए भाई बल्लेबाजों को स्टार्टिंग में थोड़ा सा रुक के बैटिंग करनी पड़ेगी। दस पंद्रह गेंदें जब एक बल्लेबाज खेल लेगा, एक बार सेट हो जाएगा, उसके बाद में फिर उसके बल्ले से एक अच्छी पारी आ सकती है। लेकिन इनिशियली अगर ज्यादा जल्दबाजी दिखाएंगे तो फिर वहां पर विकेट भी निकल सकते हैं। उसके बाद में रिसेंट मैचेस देखोगे जो कि इस वेन्यू पे खेले गए पिछले तीन मुकाबले, उतना बड़ा स्कोर आपको नहीं दिखेगा। लास्ट मैच में स्पेशली जहां पे वोरविक शायरी की टीम ने केवल एक सौ सैंतीस करे थे और यहाँ पे देखोगे एनओआर की टीम ने एक सौ सात बनाए थे नौ विकेट पे। एक सौ सैंतीस का टारगेट भी यहाँ पे एनओआर की टीम चेज नहीं कर पाई। मैं तो ये कहूंगा दोनों टीम्स ने काफी खराब बैटिंग करी, क्योंकि इसके मुकाबले अगर आप लोग बाकी के मैचेस में देखोगे जो कि सेकंड लास्ट मैच है, वोरविक शायरी की टीम ने दो सौ तीन रन करे और यहाँ पे डर्बी शायरी की टीम ने वो टारगेट भी चेज कर दिया, दो सौ सात रन बना दिए, ठीक है। देख सकते हो कितनी बढ़िया बैटिंग करी दोनों टीम्स ने यहाँ पे। और जो चेज करने वाली टीम है वो मैच को एक्चुअल में विन भी करके गई थी, क्योंकि काफ़ी बैटिंग करी 200 प्लस का स्कोर बना दोनों पारियों में। उसके बाद में थर्ड मैच में आओगे एनओटी की टीम ने 214 करे, वोरविक सायरे की टीम ने एक बार फिर से 203 रन करे, दोनों पारियों में एक बार फिर से हमें 200 प्लस का स्कोर देखने को मिलेगा, यहाँ पे भी 200 प्लस का स्कोर बना। मतलब बल्लेबाजी यहाँ पे थोड़ा सा ईजी हो सकती है, स्टार्ट मिलेगा अगर टीम्स को बढ़िया, बल्लेबाज थोड़ा सा खुद को टाइम देंगे, श्योरली इस वेन्यू पे एक बड़े रन लगाए जा सकते हैं, वो चीज़ आप लोग इन स्टेट से भी समझ पाओगे। उसके बाद में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स के बीच में अठारह मुकाबले खेले जा चुके, नो विन करे वोरविक सायरे की टीम ने, नो ही विन करे हैं वोरसेस्टर सायरे की टीम ने। यहाँ पे दोनों टीम्स में कोई भी डिफरेंस आपको नहीं दिखेगा। पिछले तीन मुकाबले देखोगे दोनों टीम्स के बीच में तो यहाँ से देखो वोरविक सायरे की टीम ने दो मैच विन करे, वोरसेस्टर सायरे एक मैच विन कर पाई। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, तीनों मैच में देखोगे तो भाई बढ़िया स्कोर बना है जब भी दोनों टीमें खेलती है। वोरविक सायरे एक सौ छियानवे, वोरसेस्टर सायरे भी हालांकि बढ़िया खेली, चेज नहीं कर पाई, लेकिन एक सौ पिचहत्तर रन वो भी कम नहीं होते टी ट्वेंटी मैच में, ठीक है। उसके बाद में सेकंड लास्ट मैच देखोगे, ये देखोगे तो वही वोरविक सायरे की टीम ने 228 करे, जो कि काफी बड़ा टोटल है टी ट्वेंटी के हिसाब से, लेकिन वोरसेस्टर सायरे यहाँ पे बिल्कुल कोलैप्स करके चली गई और भाई चौरासी रन के स्कोर पे पूरी टीम ऑल आउट होके गई। अब देखो चेज करने उतरी इतना बड़ा स्कोर तो हो सकता है टीम कोलैप्स कर जाए, तो वो एक अलग चीज़ है। तो वही चीज़ शायद यहाँ पे वोरसेस्टर सायरे की टीम के साथ में बनी। थर्ड मैच में देखोगे वोरसेस्टर सायरे ने दो सौ दो, दो सौ सत्रह करे, लेकिन वोरविक सायरे यहाँ पे 202 रन कर पाई। मतलब जब भी दोनों टीम्स के बीच में मैचेज होते हैं दोस्तों, काफी अच्छे मैचेज हमें मिलते हैं और एक बड़ा स्कोर देखने को मिल सकता है। उसी हिसाब से टीम सिलेक्शन करोगे। आगे बढ़ते हैं, दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन देखते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर बताऊंगा, ध्यान से सुनना। वोरविक सायरे के साथ में स्टार्ट करेंगे सैम हेन, जो कि आठ मैच में 417 रन कर चुके हैं, एक सौ उनतालीस का एवरेज है, लेकिन लास्ट मैच ये प्लेयर नहीं खेला, इस मैच में खेलेगा। ध्यान रखना, स्टार लगा लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, डायरेक्ट उठाना, अपनी टीम में पिक कर लेना अगर इस मैच में खेलता है तो। उसके बाद में बैथल की बात करें, तीन मैच में सिक्सटी टू रन है, उतनी अच्छी फॉर्म फिलहाल आपको नहीं दिखेगी। बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो काफी नीचे आएगा, फोर्थ या फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन के नीचे आपको ये बैटिंग करते हुए दिखेंगे। रॉबर्ट येट्स रहेंगे जो कि ओपनिंग करने वाले प्लेयर है, आठ मैच में दो सौ सत्तर रन से साढ़े तैंतीस का एवरेज है, ठीक ठाक फॉर्म में कहूंगा। उसके बाद में ब्रूक्स रहेंगे भाई नौ मैच में इकतीस, लेकिन एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, बल्लेबाज नहीं है, इसको हटा दो, ठीक है। एलेक्स डेविस जो कि ओपनिंग करेंगे, लास्ट मैच ओपन किया था इन्होंने, ग्यारह मैच में दो सौ छियासी रन से साढ़े अट्ठाईस का एवरेज है। डी माउजले जो कि थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे, थर्ड या फिर फोर्थ डाउन आएंगे, लेकिन काफी तगड़े प्लेयर है। फॉर्म देखोगे ग्यारह मैच में एक सौ नब्बे रन भी है, लेकिन गेंदबाजी सेक्शन में भी आओगे ना दोस्तों तो वहां पे भी ये आपको अच्छी परफॉर्मेंस करके जरूर दे सकते हैं, ठीक है। इनकी जो गेंदबाजी रही है वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन सिर्फ अभी के लिए बात करेंगे इनके बल्लेबाजी के ऊपर, ठीक है। उसके बाद में बेंजामिन के ऑप्शन है कि जो कि ग्यारह मैच के अंदर एक सौ सत्तावन रन कर चुके। बैटिंग की बात करें लास्ट मैच इन्होंने वन डाउन करी थी। क्रिस वोक्स जो कि मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे, अगर बल्लेबाजी आएगी श्योरली ये वहां पे अच्छी परफॉर्म दे सकता है। ग्लेन मैक्सवेल जो कि टीम के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, दस मैच में एक सौ तैंतालीस रन से साढ़े चौदह का एवरेज है। बल्ले के साथ में फॉर्म देखोगे बिल्कुल भी नहीं दिखेगी आपको, क्योंकि इस लेवल के ये प्लेयर है ही नहीं। लेकिन आईपीएल के अंदर इन्होंने काफी अच्छी फॉर्म दिखाई थी। हिट एंड मिस वाले प्लेयर है यार, देखो मैक्सवेल के ऊपर ज्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता, चलने को चल जाए, अदरवाइज फ्लॉप होने के चांसेस इसके ज्यादा बनते हैं। तो बैटिंग में तो अब तक कुछ खास फॉर्म हमें देखने को नहीं मिले। मोइन अली जो कि नहीं खेले, आपको पता है शायद इस मैच में भी आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे, बट उनके स्टैट्स आपके सामने देख सकते हो। उसके बाद में बर्नार्ड रहेंगे, आठ मैच में इक्यासी रन है। ये आपके लिए बैटिंग की बात करेंगे तो भाई थोड़ा सा नीचे रहेंगे, तो उस वजह से मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं समझूंगा। फॉर्म भी देखोगे केवल ग्यारह का एवरेज है, उतनी अच्छी नहीं है। पोस्ट स्टर्लिंग नहीं खेलेंगे, हटा दीजिए। डैनी ब्रिक्स, जैक लिंटोट, हसन अली और ये भैया माइल्स, ये आपको एज ए मेन गेंदबाज खेलते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो इनके जो मेन बल्लेबाज रहेंगे लास्ट मैच के अकॉर्डिंग जो इनकी प्लेइंग इलेवन थी उस हिसाब से रॉबर्ट येट्स रहेंगे, यहाँ से भैया एलेक्स डेविस रहेंगे, माउजले रहेंगे, बेंजामिन जो कि ऊपर बैटिंग करेंगे, और यहाँ से रहेंगे भाई ग्लेन मैक्सवेल। ये पांच प्लेयर के ऊपर स्टार लगा लो, बैटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट पिक्स है, ठीक है। अब एक चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, सैम मेन जो कि लास्ट मैच नहीं खेले, अगर खेलेगा ये बंदा मिडल में बल्लेबाजी करेगा, काफी तगड़ी फॉर्म में भी है, जो कि आप लोगों को इनके स्टेट से पता भी लग जाएगा, तो जरूर अपनी टीम में रख लेना अगर खेले। तो ये थी दोस्तों यहाँ पे वोरविक साइरे की बैटिंग लाइनअप। उसके बाद में इनके बॉलर्स के बारे में एक बार बात कर ले, यहाँ से आपको काफी तगड़े गेंदबाज मिलेंगे। मोइन अली तो नहीं खेलेंगे, इनको हटा दीजिए फिलहाल। माउजले की बात करें, ग्यारह मैच में चौदह विकेट इनके नाम है, बैटिंग भी बढ़िया करेंगे, थर्ड या फिर फोर्थ डाउन आएंगे भाई, तगड़ी फॉर्म में, ग्यारह मैच में छत्तीस ओवर की गेंदबाजी भी करवाई है, मतलब एज ए मेन गेंदबाज भी खेलेंगे और बल्लेबाजी आएगी वहां पे भी तगड़े रन करेंगे। और लास्ट मैच की जो फॉर्म रही है वो तो बॉस काफी तगड़ी इन्होंने करी थी, ठीक है। डैनी ब्रिक्स ग्यारह मैच लगभग तैंतीस ओवर गेंदबाजी, बारह विकेट है। हसन अली के नाम तीन मैच में केवल चार विकेट है। मिल्स की बात करें और इनके नाम आठ मैच में दस विकेट है। मैक्सवेल के नाम दस मैच में आठ विकेट है। वोक्स के नाम छह विकेट है। ब्रुक्स के नाम आठ विकेट है। लिंटोट के नाम पांच और बर्नार्ड के नाम सिर्फ एक विकेट है। अब देखो लास्ट मैच जो इनके गेंदबाज खेले थे उनकी अगर बात करें तो यहां से खेले भाई सबसे पहले क्रिस, क्रिस वोक्स आपको मिलेंगे। उसके बाद में अगर मैं यहाँ से इनके गेंदबाजी सेक्शन में एक बार फिर से चलते भाई तो इनके मेन गेंदबाज देखोगे सबसे पहले हेनरी ब्रुक्स रहेंगे, यहाँ से क्रिस वोक्स रहेंगे जो कि लास्ट मैच खेले थे, ठीक है। जैक लिंटोट खेले, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखो बर्नार्ड उतने मेन गेंदबाज में नहीं समझूंगा क्योंकि आठ मैच में केवल छह ओवर डाले हैं, ठीक है। मैक्सवेल जरूर गेंदबाजी करेंगे। उसके बाद में यहाँ से रहेंगे डैनी ब्रिक्स और भाई डैनी ब्रिक्स के साथ में रहेंगे डी माउजले। ये इनके कुछ एक मेन गेंदबाज है जो कि लास्ट मैच खेले थे। हसन अली के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, ठीक है। तो ये कुछ आपके गेंदबाजी ऑप्शन मिल जाएगी। अगर वोरविक साइरे की टीम की बात करें, मेन जो गेंदबाज है जो सिर्फ एज ए गेंदबाज खेलेंगे वो रहेंगे ब्रुक्स रहेंगे, लिंटोट रहेंगे, यहाँ से भैया डैनी ब्रिक्स और यहाँ पे क्रिस वोक्स, ये चार एज ए मेन गेंदबाज खेलेंगे, जबकि मैक्सवेल और माउजले दो ऐसे प्लेयर जो कि आपको बल्लेबाजी में भी अच्छे पॉइंट्स करके दे सकते हैं। तो ये तो बात हुई दोस्तों वोरविक साइरे की टीम की। उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं भाई वोरसेस्टर साइरे की टीम की। इनकी साइड से बात करें उसामा मीर जो कि एज ए मेन गेंदबाज खेलने वाले हैं। एडम हाउस से मेरा फेवरेट प्लेयर है, हर मैच की वीडियो में बोलता हूँ। ग्यारह मैच तीन सौ छब्बीस रन से चालीस का एवरेज है। ब्रेट डे ओलिवरा ओपनिंग करेंगे, लास्ट मैच तगड़ी फॉर्म बल्ले के साथ में भी और गेंदबाजी के साथ में भी। ग्यारह मैच तीन सौ दस रन से इकतीस का एवरेज है। गेंदबाजी भी देखोगे तो ग्यारह मैच में तीस ओवर डाल के पंद्रह विकेट्स इनके नाम है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में ले सकते हो। उसके बाद में बी कॉक्स रहेंगे जो कि थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करेंगे, ग्यारह मैच में एक रन है। सेंटनर जो कि वन डाउन बैटिंग करेंगे, आठ मैच दो सौ उनतीस रन से साढ़े अट्ठाईस का एवरेज है। लास्ट मैच बल्लेबाजी में कुछ खास नहीं किया, बारह तेरह रन करे, लेकिन गेंदबाजी देखोगे तो वहां पे दो विकेट्स इन्होंने लिए थे और गेंदबाजी के अंदर आओगे यहाँ पे सेंटनर आपको दिखेंगे आठ मैच में बत्तीस ओवर की गेंदबाजी और सात विकेट्स इनके नाम है, ठीक है। और लास्ट मैच आपको बता दूं जहां मैंने क्लीन स्वीप किया था उस मैच में सेंटनर मेरी टीम में कैप्टन थे, ब्रेटेड ओलिवरा मेरी टीम में वाइस कैप्टन थे। दोनों प्लेयर ने तगड़ी परफॉर्मेंस दी थी और भाई मैं एक तरफा मैच को विन करके आया था। उसके बाद में नीचे आओगे कासिफ अली रहेंगे, ग्यारह मैच दो सौ छह रन से, जो कि आपको थर्ड या फिर फोर्थ डाउन बैटिंग करते हुए दिखेंगे। जैक हैनस रहेंगे जो कि ओपनिंग करेंगे, ग्यारह मैच में दो सौ इक्यावन रन से साढ़े बाईस का एवरेज है। उसके बाद नीचे कुछ खास प्लेस नहीं है, लेकिन ईडी पोलक जिन्होंने लास्ट मैच में तगड़ी पारी खेली थी अड़तीस रन की, अगर स्पेशली बात करें वोर्सेस्टर साइरी की टीम की साइड से, बाकी इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो थोड़ा सा नीचे रहेगा। गेंदबाजी सेक्शन में आओगे दोस्तों, उसामा मीर मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे, तेरह विकेट अब तक ले चुके हैं। ब्रेट डोलिवरा जो कि गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों करेंगे। मिचेल सेंटनर और ब्रेट डोलिवरा दो ऐसे प्लेयर है जो बैटिंग के साथ में बॉलिंग से भी आपको अच्छे पॉइंट्स करके देंगे और जिनका जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा वो भी टॉप ऑर्डर में रहेगा, क्योंकि ब्रेट डोलिवरा जहां ओपनिंग करेंगे वहीं पे मिचेल सेंटनर आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे और दोनों के चार चार ओवर लगभग आप लोग मान के चलो। उसके बाद में पैट ब्राउन इनके मेन गेंदबाज है, ग्यारह मैच में इक्कीस विकेट इनके नाम है, ठीक है, जो कि मेन गेंदबाज के रूप में खेलेंगे। उसके बाद में डी पेनिंगटन जिन्होंने लास्ट मैच भी अच्छी गेंदबाजी करी, दस मैच में ऑलरेडी आठ विकेट्स निकाल चुके हैं। मैथ्यू वेट जो कि लास्ट मैच खेले थे, अब तक केवल चार ही ओवर डाले दो मैच में, मतलब किसी भी मैच में अपने प्रॉपर ओवर नहीं डाले, तो एज ए मेन गेंदबाज मैं इनको लेके नहीं चलूंगा, लेकिन जो इनके मेन गेंदबाज रहेंगे उसमें सबसे पहले उसामा मीर रहेंगे, ब्रेटेड ओलिवरा रहेंगे, पैट ब्राउन रहेंगे, डी पेनिंगटन रहेंगे, यहाँ से मिचेल सेंटनर रहेंगे। ये आप मान के चलो आप लोग इनके जो है पांच आपको मेन गेंदबाज देखने को मिल जाएंगे। इनकी जगह ये टीम चाहे अदर किसी को यूज करना तो कर सकती है, लेकिन छठी ऑप्शन आपको मिलेगी मैथ्यू वेट की, या फिर हो सकता है इनकी जगह पे इस मैच में शायद टीम अदर किसी प्लेयर को खिलाए। तो ये कुछ इनके मेन गेंदबाजी विकल्प रहेंगे। बल्लेबाजी से इंपॉर्टेंट प्लेयर बता दूं, एडम हाउस है, ब्रेटेड ओलिवरा, मिचेल सेंटनर और भाई जैक हेयंस। देखो टॉप ऑर्डर के चार बल्लेबाज है, ठीक है। अगर आपको लगता है स्टार्टिंग में दो विकेट जल्दी जा सकते हो तो कासिफ अली को आप लोग अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल ले सकते हो। तो ये बात हुई दोस्तों वोर्सेस्टर साइरे की टीम की। दोनों टीम्स के प्लेयर्स के पूरे स्टेट्स आपको दिखा दिए, किसी भी प्लेयर के बारे में अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पूरे वेन्यू स्टेट्स आपको पीछे दे चुका हूं। अभी चलते अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे, इस मैच की डेमो टीम किस प्रकार बनेगी वो आपको दिखा दूं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट एक लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी। टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, फटाफट जाइए वहां से टेलीग्राम को भी ज्वाइन जरूर कर लेना। अभी यहाँ से बात करते हैं टीम सिलेक्शन की, तो आपके पास में विकेट कीपिंग सेक्शन में कॉक्स की ऑप्शन रहेगी, एलेक्स डेविस की, बेंजामिन की ऑप्शन है, ठीक है। लेकिन मैं डेविस के साथ में जाऊंगा, काफी तगड़ा प्लेयर है, प्लस आपको ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। बेंजामिन जो कि आपको वन डाउन बैटिंग करता हुआ दिखेगा, तो आप लोग एज ए डिफरेंशियल जाना है भाई बेंजामिन के साथ में जाओ। कॉक्स का जो बैटिंग ऑर्डर है वो थोड़ा सा नीचे है, तो आप लोग डेविस या फिर बेंजामिन में से ही ट्राई करने की कोशिश करना। मैं फिलहाल डेविस के साथ में जाऊंगा डिफरेंशियली में, आप लोग यहाँ पे बेंजामिन को ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में आओगे मोइन अली जो नहीं खेलेंगे अभी छोड़ के चलेंगे, एडम हाउस इंपॉर्टेंट रहेगा, जैक एनस जो कि ऊपर बैटिंग यानी कि ओपन करने वाला प्लेयर है, काफ़ी अच्छी फॉर्म है, लेकिन लास्ट मैच उतनी अच्छी फॉर्म नहीं दिखा पाया, ले सकते हो नो डाउट बहुत अच्छे पिक आपके लिए बन सकते हैं। लेकिन उसके बाद आपको रॉबर्ट येट्स मिलेंगे जो कि ओपन करने वाले प्लेयर है, इनके साथ में जा सकते हो। बैथल जो कि भाई थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे तो मैं इनको उतना ज़्यादा प्रेफर अभी नहीं करूँगा। पहले मैं सिर्फ यहाँ पे एडम हाउसे को रखूँगा, उसके बाद में ऑलराउंडर सेक्शन यहाँ पे आपको काफ़ी तगड़ी ऑप्शंस मिलेगी। ब्रेटेड ओलिवरा, ग्लेन मैक्सवेल, यहाँ से भैया Chris Woakes, Mitchell Santner, D Mousley, ठीक है, ये तगड़ी ऑप्शंस आपको मिलेगी। बट मैं सिर्फ अभी के लिए चार प्लेयर पिक करने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन में आपको जो इंपॉर्टेंट पिक्स है सबसे पहले उनके बारे में बात करेंगे। डैनी ब्रिक्स के साथ में यहाँ से पिक करूँगा पैट ब्राउन को, यहाँ से रखेंगे उसामा मीर को। ब्रुक्स भाई काफ़ी अच्छा गेंदबाज है, इनिशियल ओवर के अंदर विकेट निकाल सकता है, ये आप लोग स्पेशली ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये आप लोग अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल ले सकते हो अगर लेके चलना चाहो। उसके बाद में नीचे आओगे डी पेनिंगटन, जिन्होंने लास्ट मैच अच्छी गेंदबाजी करी, यहाँ से आप लोग जैक लिंटोट को अपनी टीम में ले सकते हो, चॉइस आपकी अपनी रहेगी। अभी के लिए मैं क्रिस वोक्स को रखूँगा यहाँ पे, और भाई साहब यहाँ से मैं रखने वाला हूँ किसको, मेरी टीम में रहेंगे जैक हेनस, ठीक है। तो ये मेरा फिलहाल जो ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। ये फिलहाल मेरी टीम रहेगी, कोई भी चेंज करूँगा अगर मैं इस टीम में, टॉस होने के बाद में आपको सारी अपडेट्स टेलीग्राम पे मिल जाएगी। यहाँ से बात करते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, नो डाउट आपको अच्छी ऑप्शंस में यहाँ पे ब्रेटेड ओलिवरा और मिचेल सैंटनर मिलेंगे। मोस्टली बंदे इन्हीं को अपनी टीम में as a captain vice captain try करेंगे, क्योंकि दोनों टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस अपने चार चार ओवर कंप्लीट जरूर करेंगे। उसके बाद में डिफरेंशियली अगर आपको खेलना है माउजले अच्छी ऑप्शन हो सकते हैं। मैक्सवेल देखो हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, टोटली आपके लक पे डिपेंड करेगा। लेकिन आप लोग यहाँ से एडम हाउसे को, डी माउजले को या फिर भैया अलेक्स डेविस को, ये आपके लिए थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक्स हो सकती है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। तो फिलहाल मेरी टीम में जो कैप्टनसी रहेगी दोस्तों वो यहाँ से एक बार फिर से आपको देखने को मिलेगी डी माउजले, सॉरी यहाँ पे ब्रेट ओलिवरा के ऊपर और यहाँ पे मिचेल सेंटनर के ऊपर। अगर आप लोग चाहो रोटेट कर सकते हो, कैप्टन यहाँ पे सेंटनर को कर सकते हो, वाइस कैप्टन आप लोग ब्रेट डी ओलिवरा को कर सकते हो, ठीक है। बाकी कोई भी चेंज होगा इस टीम के अंदर आपको टॉस होने के बाद में सारी अपडेट्स Telegram Channel पर मिल जाएंगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं फिर अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।